यवतमाल जिले के दिग्रस तहसील में तुपटाकली गांव के करीब बीती रात 9 बजे रविवार को एक दर्दनाक सड़क हादसे में एक युवक की जगह पर ही मौत हो गई। एक तेज रफ्तार कार ने पल्सर सवार एक युवक को जोरदार टक्कर मार दी है, जिसमें उसकी जगह पर ही मौत हो गई। सूत्रों के अनुसार घटना के पश्चात इंडिका कार चालक घटनास्थल से फरार हो गया, जिसकी तलाश में दिग्रस पुलिस जुट गई है।
दिग्रस आर्नी रोड पर टुपटाकली गांव के पास दर्दनाक सड़क दुर्घटना में अनियंत्रित तेज रफ्तार कार से युवक को जोरदार टक्कर मारने के बाद कार चालक ने कार को घटनास्थल पर छोड़ा और वो फरार हो गया, जिसके बाद घटनास्थल पर मौजूद लोगों ने युवक को दिग्रस के ग्रामीण सरकारी अस्पताल में पहुंचाया, लेकिन दुर्भाग्यवश उसे डॉक्टरों ने मृत घोषित किया। दिग्रस पुलिस ने बताया कि मृतक 36 वर्षीय युवक दिग्रस तहसील के नांदगवान का निवासी है, जिसका नाम राहुल सुभाष जाधव बताया जा रहा है। सड़क दुर्घटना में क्षतिग्रस्त हुए वाहन इंडिका कार नंबर एम एच उनतीस ए डी चौवालीस सोलह और दुपहिया वाहन पल्सर क्रमांक एम एच उनतीस बी जी अट्ठावन छप्पन को क्रेन की सहायता से दिग्रस पुलिस थाने के प्रांगण में लाया गया है। खबर लिखे जाने तक फरार कार चालक का कोई सुराग दिग्रस पुलिस के हाथ नहीं लगा था। इस दर्दनाक सड़क दुर्घटना में पल्सर सवार युवक को टक्कर मारकर घटनास्थल से फरार हो चुके अज्ञात शख्स की तलाश में दिग्रस पुलिस जुट गई है। बहरहाल सड़क दुर्घटना एक ऐसी घटना होती है जिसमें अक्सर मृतकों तथा जख्मियों के परिवार का जीवन बुरी तरह प्रभावित होता है, क्योंकि इस नुकसान का कोई हर्जाना ऐसा नहीं है जो किसी भी हाल में जान की भरपाई कर सके। इसीलिए बतौर चालक अपने वाहनों को नियंत्रण सीमा को लांघ कर दौड़ाना यानी खुद की और अन्य लोगों की जान से खेलने जैसा है। इसलिए वाहनों की रफ्तार पर नियंत्रण और सड़कों पर आए दिनों हो रही सड़क दुर्घटनाओं पर लगाम लगाना न सिर्फ पुलिस के यातायात विभाग की जिम्मेदारी है, बल्कि ये नागरिकों का अपना नागरिक कर्तव्य भी है, जिसे नजरअंदाज करना जोखिम भरा साबित हो सकता है। INBCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।